नमस्ते किसान भाइयों, आप सभी का Healthy Grow यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप ढैंचे की फसल का सही उपयोग कैसे करें, किस समय पर इसका जुताई करें ताकि इसका सही उपयोग हो सके, इससे क्या-क्या फ़ायदा होता है, इन सभी के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फसलों से जुड़ी जानकारी आपको मिलती रहे। खेतों में अधिक पैदावार के लिए रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग काफ़ी मात्रा में करते हैं, जिससे मिट्टी की उर्वरा शक्ति काफ़ी नष्ट हो जाती है, जिससे इसका सीधा असर मिट्टी और फसलों के उत्पाद पर पड़ता है। तो इसी समस्या का समाधान के लिए ढैंचे की फसल का बुआई करें। ढैंचा एक ऐसी फसल है जिसकी खेती करने से आपकी ज़मीन की उत्पादन क्षमता बढ़ती है। इससे जड़ों में नाइट्रोजन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। इससे आपको खेत में यूरिया की ज़रूरत नहीं के बराबर कम हो जाता है। इसमें न केवल नाइट्रोजन की मात्रा पाया जाता है, बल्कि इसके डाल एवं छाल से फास्फोरस और पोटास की मात्रा देखने को मिलती है। इसकी खेती किसी भी सीजन में कर सकते हैं। कोई भी फसल लगाने से दो महीने पहले ढैंचे की बुआई करें। बुआई के 45 दिन के बाद पौधे को उखाड़ कर देखें कि उसके जड़ों में गांठें या दाने जैसी परत दिखाई पड़े तो समझ जाए कि यह जुताई के लिए तैयार है। गांठें नाइट्रोजन की उपस्थिति को एवं डाल और छाल फास्फोरस एवं पोटास को दर्शाता है। 45 दिनों पर जुताई करने से सब कुछ मिलता है, इसलिए गलती से इसे ज़्यादा बड़ा ना करें। जुताई के चार से पाँच दिन बाद इसमें सिंचाई अवश्य करें ताकि यह आसानी से गल जाए। अब बात करते हैं कि इससे होने वाले क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे ज़रूरी बात, यह इको फ्रेंडली होता है। इसे किसी भी प्रकार का मिट्टी में दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। फसलों में जिस प्रकार की उर्वरा शक्ति चाहिए होती है वो इसमें मौजूद होता है, जिससे फसलों की उपज में लाभ मिलता है। इससे बारिश के मौसम में मिट्टी के बहाव से बचाता है एवं घास की वृद्धि को नष्ट करता है, जिससे आगे बोई जाने वाली फसल को काफ़ी लाभ मिलता है। इसका उपयोग पशुओं के चारे के लिए एवं जलावन यानी खाना बनाने के लिए रूप में भी किया जाता है। धन्यवाद।